बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear student, welcome to All to Learn. आज मेरा NewOxfordModernEnglish book 7 का Lecture नंबर 7 है, जिसमें हम एक पोएम पढ़ेंगे No. पोएम नेम है No. No मतलब नहीं। इस, इस वर्ड के बारे में पूरी पोएम है। तो चले हम पोएम को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हम स्टार्ट करते हैं पोएम की समरी से। तो समरी है पोएम की जो लिखी है Thomas Hood ने। Thomas Hood an English poet, ये इंग्लिश शायर हैं। वो कहते हैं was known for his comic verses, वो अपनी मज़ाहिया किस्म की शायरी की वजह से मशहूर हैं। But today poem is very serious one, लेकिन जो आज की नज़म है ये बहुत एक सीरियस टॉपिक के ऊपर है। This poem has been written in the background of November in the autumn season. ये जो नज़म है ये नवंबर में ख़ज़ां के मौसम के ऊपर लिखी गई है। When everything is fully covered with snow, जब हर चीज़ बर्फ़ के साथ ढक जाती है। इन सच सिचुएशन, इस सूरत हाल में लाइफ बिकम वेरी डिफ़िकल्ट, ज़िंदगी बहुत मुश्किल हो जाती है। एज एवरीथिंग स्टॉप, क्योंकि हर चीज़ रुक जाती है, क्योंकि सर्दी होती है, हर चीज़ को बर्फ़ ने ढांप लिया होता है, तो ज़िंदगी की कोई भी एक्टिविटी वो जारी नहीं रह सकती। No people are seen out for socialization, के सोशलाइजेशन के लिए लोग एक दूसरे से मेल जोल लोगों का ख़त्म हो जाता है, तो लोग हमें नज़र ही नहीं आते। वेयर एवर you see, जहाँ भी आप देखते हैं, you find silvery snow covering everything, के जो सिल्वर रंग की बर्फ़ होती है उसने हर चीज़ को ढांपा होता है। The snow temporarily suspend all human activities, के बर्फ़ ने आर्जी तौर पर तमाम इंसानी सरगर्मियों को रोक दिया होता है। The word no has been use throughout the poem, के जो वर्ड नो है ये थ्रू आउट सारी नज़म के अंदर यूज़ होया हुआ है, इस्तेमाल होया हुआ है। तो चले अब हम पोएम को पढ़ते हैं, बुक ओपन करते हैं। पोएम नेम है No. पोएम को हम पढ़ते हैं, रीडिंग भी करेंगे, इसकी इंग्लिश मीनिंग भी करेंगे, उर्दू मीनिंग भी करेंगे और उर्दू ट्रांसलेशन भी करेंगे। तो जैसे आप पिक्चर में देख रहे हैं, तस्वीर में देख रहे हैं कि जो सर्दियों का मौसम है, ख़ज़ां का मौसम, नवंबर का महीने में उसको शो किया गया है कि क्या सूरत हाल होती है। हम देख लें घरों पे भी बर्फ़ है, दरख्तों पे भी बर्फ़ जमी हुई है, सड़कों पे भी, रास्तों पे भी हमें हर तरफ बर्फ़ नज़र आ रही है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। नो सन, ना ही सूरज है, नो मून, ना ही चांद है।
मतलब बर्फ़ की वजह से और बादल छाए होते हैं आसमान पर नवंबर के महीने में, तो ना हमें सूरज नज़र आता है ना ही हमें चांद नज़र आता है। No morn, M O R N morn बोलते हैं सुबह को, ना ही सुबह, नो नून, ना ही दोपहर। नो डान, डान भी सुबह को बोलते हैं। नो डस्क, ना ही शाम, ना ही सुबह का पता चलता है ना ही शाम का पता चलता है। No proper time of the day, दिन का कोई भी मखसूस वक्त हमें नज़र नहीं आता। नो स्काई, ना ही आसमान है। नो अर्थली व्यू, ना ही हमें ज़मीन नज़र आती है। नो डिस्टेंस लुकिंग ब्लू, के जो दूर दूर तक हमें जो ब्लू रंग है वो हमें नज़र नहीं आता। नो रोड, ना ही सड़क है। नो स्ट्रीट, ना ही कोई गली है। No tree other side of the way, ना ही रास्ते की दूसरी साइड हमें नज़र आती है। No end to any row, ना ही रास्ते का एंड जो आखिरी सिरा है बर्फ़ की वजह से वो हमें नज़र आता है। नो इंडिकेशन, कोई इशारा नहीं है। Where the crescent go, crescent बोलते हैं पहले दिन के चांद को जो बारीक शेप होती है, लेकिन इस यहाँ जो पतली गली है चांद, पहले दिन के चांद हिलाल की शक्ल की मुड़ी हुई गली है, नहीं पता चलता कि ये गली कहाँ जा रही है क्योंकि हर तरफ वो बर्फ़ से ढकी होती है। No top of any steeple, steeple बोलते हैं चर्च की जो टॉप होती है, तो हमें जो चर्च का ऊपर वाला कोना होता है वो हमें नज़र नहीं आता क्योंकि वो भी बर्फ़ से ढका होता है। No recognition of familiar people, कि जो एक जैसे लोग होते हैं हमें समझ ही नहीं आते क्योंकि सब ने सर्दियों की वजह से मोटे कपड़े पहने होते हैं, घरों से निकले नहीं होते हैं, धुंध छाई होती है, तो हमें उनका पहचानना हमें उनसे नहीं होता कि उन उनकी पहचान ही हमें नहीं हो रही होती। No courtesies for showing them, के ना ही हम उन्हें कोई कर्टसी शाइस्ता मैनर दिखा सकते हैं। ई एम बोलते हैं देम को। नो नो नोइंग देम, ना ही हम उन्हें जानते हैं। नो ट्रैवलिंग एट ऑल, ना ही हम सफ़र कर सकते हैं। नो लोकोमोशन, लोकोमोशन हरकत को बोलते हैं, मूवमेंट को बोलते हैं, ना ही कोई हरकत होती है। No linking of the way, no notion, notion बोलते हैं आइडिया को, कि ना ही रास्ते कहाँ मिल रहे होते हैं इस बात का हमें आइडिया होता है, क्योंकि बर्फ़ होती है हर जगह नवंबर में, तो नहीं पता चलता कि रास्ते जो हैं वो आपस में कहाँ से मुड़ रहे होते हैं। नो गो, कहीं जाना नहीं होता, बाय लैंड और ओशन, ना ही ज़मीन से ना ही समंदर से, क्योंकि ज़मीन में भी बर्फ़ होती है और समंदर में भी बर्फ़ होती है। No mail no post, mail से मुराद ई मेल या जी मेल नहीं है, बल्कि इससे मुराद है ख़त, क्योंकि ये डेढ़ सौ साल पहले लिखी गई नज़म है, तो तब वहाँ ईमेल का दौर नहीं था, ख़तो किताबत ही होती थी, तो वो लेटर के लिए यूज़ हो रहा है कि ना हम लेटर भेज सकते हैं ना ही कोई पोस्ट आ सकता है। No news from any foreign coast, ना ही हमें दूसरे जो गैर मुल्की कोस्ट हैं साहिल हैं उनसे हमें कोई ख़बर मिलती है। नो पार्क, कोई पार्क नहीं है। नो रिंग, कोई रिंग, रिंग बोलते हैं जहाँ घोड़े दौड़ाए जाते हैं या कोई पार्क। इसमें जो पार्क यूज़ हो रहा है वो लंदन का एक पार्क है, हाइडे पार्क, उसके बारे में बात की जा रही है कि वहाँ नहीं जा सकते। नो आफ्टरनून जेंटेलिटी के कोई दोपहर के वक्त हम जो जेंटेलिटी होता है कि जो अपर क्लास होती है वो लोग मिलते हैं तो वो शाम के वक्त जो बैठते हैं उधर वो नहीं कर सकते। नो कंपनी, कोई कंपनी नहीं है। नो नोबेलिटी, मेल जोल नहीं है लोगों का, ना ही कोई एक दूसरे के घर आना जाना है। नो वार्मथ, कोई ग-, गर्मी नहीं है। वार्म मतलब इस तरह से जो मिलते हैं तो एक दूसरे के लिए जो गर्मी महसूस करते हैं वो नहीं है। नो चीयरफुलनेस, कोई खुशी नहीं है। नो हेल्थफुल ईज, ना ही कोई सेहतमंद एक्टिविटी है। No comfortable feel in any member, किसी आदमी को कोई राहत का एहसास नहीं होता सर्दी की वजह से। नो शेड, कोई साया नहीं है। नो शाइन, कोई धूप नहीं है। नो बटरफ्लाई, ना ही तितलियां हैं। नो, नो बीज, ना ही शहद की मक्खियां हैं, क्योंकि जो दरख्त आप देख सकते हैं बर्फ़ से भरे हुए हैं, तितलियां और शहद की मक्खियां तो ग्रीनरी के ऊपर आती हैं, वो नहीं है। नो फ्रूट, कोई फल नहीं है। No flower, no leaves, no bird, ना पत्ते ना फल ना ही कोई परिंदे। नवंबर, क्योंकि नवंबर का मौसम है, सर्दी है, ख़ज़ां है, तो हमें ये सारी चीज़ें नहीं मिलती हैं। ये Thomas Hood ने पोइम लिखी है। I hope आपको ये समझ आ गई होगी। अगले लेक्चर नंबर एट में मैं आपको इस पोइम के क्वेश्चन आंसर बताऊंगी, सॉल्व करके दिखाऊंगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन भी लाजमी दबाइएगा ताकि आपको फ्यूचर वीडियो की अपडेट मिलती रहें। आप बेल नोटिफिकेशन ऑन करेंगे। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।